फ्रेंड्स, अगर आप भी एक angel one यूज़र है तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि angel one से कैसे फंड को ऐड किया जाता है, कैसे ट्रांजैक्शन किया जाता है। अगर आप पहली बार angel one को यूज़ कर रहे हैं तो उसके अंदर फंड को किस तरीके से हम ऐड कर सकते हैं, मिनिमम कितना अमाउंट ऐड कर सकते हैं, लास्ट कितना कर सकते हैं, सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो के अंदर में। सबसे पहले आपको angel one एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ पे हम angel one एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, इसके अंदर से पासवर्ड को हम डाल देते हैं। उसके बाद में इसमें एंटर हो जाते हैं। पासवर्ड डालने के बाद में इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आएगा। इसके अंदर आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद में इस तरीके से आपके सामने दिखाई देगा। दिखाई देने के बाद में आपको करना क्या है, नीचे में एक साइड में आपको एक यहाँ पे अकाउंट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। इस वाले जो अकाउंट वाला ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। जो भी अमाउंट आपका बचा हुआ है वो यहाँ पे शो हो जाएगा कि आपका ट्रेडिंग बैलेंस कितना है। यहाँ पे मेरा 97 पॉइंट्स यहाँ पे 37 पैसा यहाँ पे बचा हुआ है, यानी कि संतानवे रुपये सैंतीस पैसे यहाँ पे बचे हुए हैं। अभी मुझे इसके अंदर फंड को ऐड करना है, कितना क्या करना है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ फंड को कैसे ऐड किया जाता है, मिनिमम कितना फंड है और लास्ट हम कितना कर सकते हैं। यहाँ पे ऐड फंड का एक ऑप्शन दिया गया है, इसी पे हम क्लिक करेंगे। फंड आप मिनिमम यहाँ पे एक रुपये से लेके अनलिमिटेड कुछ भी फंड यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। फ़िलहाल मान लीजिए मुझे यहाँ पे सौ रुपये कंप्लीट करना है, तो अभी जो है यहाँ पे संतानवे रुपये, तो मैं तीन रुपये ही ले लेता हूँ दिखाने के लिए। उसके बाद में यहाँ पे आपको देख लेना है कि आपकी जो बैंक अकाउंट है वो कौन सी है। हमारी बैंक ऑफ इंडिया है तो बैंक ऑफ इंडिया ही से ही हम फंड ऐड कर पाएंगे। अगर आप दूसरी बैंक से फंड ऐड करने जाओगे तो ट्रांजैक्शन फेल्ड हो जाएगा। फिर मत बोलना कि सर हमारा ट्रांजैक्शन फेल्ड हो गया है, क्योंकि अक्सर ये प्रॉब्लम होती है नए यूज़र के साथ में। वो यहाँ पे अदर बैंक से फंड को ऐड करते हैं, जैसे कि बैंक ऑफ इंडिया है उसकी बैंक जुड़ी हुई है, देन वो यहाँ पे मान लीजिए एच डी एफ सी से फंड ऐड करेगा तो यहाँ पे ट्रांजैक्शन फेल्ड हो जाएगा। तो हम बैंक ऑफ इंडिया से ही करेंगे। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, PhonePe, Google Pay, UPI, net banking. हम सिंपल सा जो है फ़ोन पे से यूज़ करेंगे तो मैं फ़ोन पे पे क्लिक कर दूंगा। उसके बाद में थोड़ा लोडिंग लिया जाएगा, देन फ़ोन पे एप्लीकेशन के अंदर रीडायरेक्ट कर देगा। यहाँ पे मैंने पहले ही बोला है आपको कि आपको जो है बैंक ऑफ इंडिया से फंड को ऐड करना है। अभी हमारे यहाँ पे देख सकता हूँ टिक है बैंक ऑफ इंडिया पे, लेकिन अगर मैं पेटीएम पे यहाँ पे टिक लगा दूंगा तो इससे अगर इस पे है तो फंड ऐड नहीं होगा, आपको बैंक ऑफ इंडिया पे ही करना होगा और पे कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपसे पे करने के बाद में यूपीआई पिन मांगेगा तो पिन को एंटर कर देना है। पिन जैसे ही एंटर करोगे आपका जो ट्रांजैक्शन है वो चला जाएगा और ट्रांजैक्शन आपका सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। आपको बैक नहीं करना है, ऑटोमेटिकली पेमेंट ऐड हो जाएगा। ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो चुका है। इसको हम कट करेंगे, हमारा जो मैसेज है वो भी आ चुका है इसके अंदर से कि हमारा तीन रुपये कट चुके हैं।
अभी यहाँ पे आप अगर आप देखोगे तो हमारा जो फंड है वो यहाँ पे संतानवे रुपये था और यहाँ पे कुछ पैसे सैंतीस पैसे थे। अभी यहाँ पे तीन रुपये ऐड किए तो हंड्रेड रुपीज़ पॉइंट सैंतीस पैसे हो चुके हैं। तो इस तरीके से इसके अंदर फंड को ऐड किया जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। अगर फिर भी प्रॉब्लम हो रही है तो comment बॉक्स में आप अपना comment पूछ सकते हैं, हम आपके comment का रिप्लाई ज़रूर देंगे। और ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना है ताकि इसी तरह की वीडियो आगे भी आपको मिलती रहे।